कि नमस्कार दोस्तों मिस्टो हो मैट चैनल में आपका स्वागत है मैं हुरकेश कुमार दोस्तों आज का वीडियो हाई वोल्टेज की प्रबल्म सॉल्व करने के लिए तो फ्रेंट्स हाई वोल्टेज हमारे एरिये में आई थी और काफी नुखसान हो गया छिए ऐसी क INF Biz Boy । खराब हो गया और एक रिमोर्ट वाला पंक्छा तह उसका भी पी-सी भी होगया और तच्च वाले स्विच से गूर्ड मेडल कंपनी के व कराब होकर तो फ्रेंट्स झाफी नफसान होगया हाई वोल्टेश के कारण Effly आई वोल्टेज का solution Havels company ने किया है, तो Havels company में OVT switch launch किया है, जिसका full name है, overload trip switch है, जो three face में भी आता है और single face में भी आता है, तो हमारे this side पर three face मेटा दगा तो हमने three face का Havels company का OVT switch लगा आगा है, तो चलिए friends आपको इसकी unboxing और installation अभी दिखाते हैं, तो चलिए फ्रेंट्स वीडियो स्टार्ट करते हैं, तो देखिए फ्रेंट्स, यह मेरे पास दो कंपोनेंट्स हैं, हाइवल्स के, तो मैं आपको इसकी अन्बॉक्सिंग करके लिखाता हूँ, तो इस पे लिखा है, स्मार्ट टेक्नोलजी एडवांटेज, ठीक है फ्रेंट्स, तो देखिए फ्रेंट्स, यह थ्री फेस का जैसे डीपी होता है, आइसूलेटर होता है, वैसा ही है, और यह अकेला नहीं लगता है, इसके साथ यह कंपोनेंट्स भी लगता है, तो तो फ्रेंट्स, यह इसके साथ अटैच होता है, तो मैं आपको बताता हूँ कि कैसे अटैच होना है यह, और देखिए फ्रेंट्स, इसमें दो यह पिन लगी हुई है, यह शॉक्टीपर ने दोनों साइड, डेट डाली हुई है, तो यह ऐसे अटैच हो जाना है, इसके ठीक है फ्रेंट्स, और अगर ओवर वोल्टेज होगी तो यह अपने आप टिप हो जाएगा, और हमारी जो लग्टिस सिटी के कारण घर में नुकसान होता है, कंपोनेट्स खराब होता है, इसी फ्रीज, पंखे अधी वगरा वो खराब नहीं होगे, तो फ्रेंट्स, इनक मैं आपको प्राइज भी बढ़ा देता हूँ, इसका प्राइज है 3,898 रुपीज, ठीक है फ्रेंट्स, और इसका प्राइज भी मैं आपको बढ़ाता हूँ, इसका प्राइज है 3,542 रुपीज, लेकिन फ्रेंट्स हमें यह दोनों कॉंपोनेंट्स जो हैं, वो 4,180 अंदादा लगा सकते हो तो केस में कितना लेस मिलता है तो रिटेल शॉप से हमने यह परचेस किया है ओनलाइन ही लिए हुए और दिखिए फैंड्स इससे कनेक्शन क्यासे करने है मैं आपको बजा जेता हूँ यह दिखिए एन लिखा हुआ है इसको उतार लेते हैं यहां से और एन फॉर नूडल और सी थ्री शी टू सी वान तो यह दिखिए एन पर पोजिटिव लगनी है फिरी फैस का है ना पहला फैस शी वान पर दूसरा फैस सी टू पर और तीसरा फैस सी थ्री पर आएगा और नेग्टिव ए जो यह वहां पे आएगी तो यहां पर दूनों लगनी है और एक यहां पर फेस लगना है और एक नूडल इस साइड लगनी है तो मैं इसको में बॉर्ड में लगाकर आपको बता दूगा कि कैसे आपने इसके कनेक्शन करने है ठीक है तो चलिए इसकी इंस्ट्रालीशन स्टार्ट करते है और यह डिस्तिपुशन बॉक्स मे जो चैनल होता है, MCB लगाने वाला, उसी चैनल पर इसको फिट करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी इंस्ट्रोलेशन, यह दिखे फैंस, हमने यह MCB चैनल ले लिए है, यह पत्ती जिसे MCB लगाने वाली पत्ती बोलते हैं, और चैनल भी बोलते हैं, लेकिन हमें इ चैनल का है, तो यहां सेंटर पर हम ओबरलोड ट्रिपल लगाएंगे, ठीक है फैंस, तो मैं आपको वारिंग करते हैं फिर दिखाता है, और दिखे फैंस, यह नेक्शन दिएगे हैं, यह पर नेक्टीव लगेगी, तो यूँवान फेस, टू फेस, और त्रीफेस, और फे पर नेक्टीव लगेगी, यहां तीसरा फेस, दूसरा फेस, और वेला फेस, तो इस परेस के साथ करना है, जैसे कि मैंने पर दिखे ले बताया था, तो मैंने इसकी वारिंग लगा ली है, तो फ्रेंड्स, इसकी जो वार है, तो यह सेम कलर है, चरो वारो का, तो लेक्टी टेकते, तो यह मैंने मार्पिन पर लिए, इसके साथ हटाज करना है, तो अब इसकी वारिंग को कट्डिंग कर लेना, कट्डिंग क्या पर करता है, चले है नंदर को, तो नेक्टीव है, नेक्टीव को इस साइड से ले लेते है, जारों का जो जाल है वह भी पड़ेगा तो, तो जो तीसरा फेस है, वह भी साइड ही लख लेते हैं, झाल तो झाल यह को जल चाह我是 Service जारोंख से खृब एंग जारोंब काम जारोंग जारोंख से ρब बम में लेते हैं, जारोंख से अराम तो इसको बाद में क्नेक्शन के टाइम तो यह दू अपर से इसके फिटिंग कर देते हैं मैं लाइट टेस्ट पेन में तीवेज आरे हैं तो मैंने एमसी बॉफ कर लिए हैं आपने भी बॉफ कर लिगी तेवर करना है देखें अवर बॉल्टेइक टिपर लगा दिया यह देखिए तो इसकी वायरी देखिए मैंने किया तू इसके कनेक्शन हो गए है तो आपको समय लगे होगा कि आपने क्या से करने हैं, तो फेंस, येज़ी है, परätter किसी पर kinda करेवाई हैं, तो ज्यादा बेडर है, तो मैंने यहां पर जो वायर ली है यह 1.5 mm कि लीह है, और यह 10 mm की वायर लीह है, खीक है फेंस, आजया है, इस आदी ये 8 mm की वायर है, तो अब इसको अन करके दिखते हैं तो फ्रेंट्स इस मेन बोर्टर मैंने फ्यूज निलगा हुए यह एमसीब लगा हुए कि कस्तमर को असानी रहे क्योंकि फ्यूज जब ऊड़ जाता तो उसमें वायरल लगानी पड़ती है अबर वोल्टेग ट्रिपर की हम आपको टैस्टिंग करके दिखाते हैं तो यह जो तीसरा फेस है इसमें ज्यादा वोल्टेज आ रही है जिसके वज़े से यह ट्रिप हो रहा है तो मैं आपको चेक कर वाता हूँ तिनों फेस की वोल्ट है तो देखिए इदर मल्टीमेटर में 750 वोल्ट पर अल्टरनेटिव करण्ट पर यह मल्टीमेटर चाट किया है और एक वायर इसकी नेक्टिव में लगाई वी यह देखिए और फेस्ट फेस पर लिखाते है और देखिए 226 वोल्ट आ रहे हैं ठीक है और दूसरे फेस पर 20-21 ऐसे आ रहे हैं तो तीसरे फेस पर नीचे से चक करते हैं यह बंद किया हुआ है तो यह देखिए है 250 पवंजा ऐसे आ रहे हैं 200 के क्रीब वोल्ट आ रहे है उपर ही आ रहे है तो देखिए जब मैं इसको ओन करूंगा तो यह ओवर वोल्ट टिप हो जाएगा तो यह बिल्कुल सही काम कर रहा है आपको मैंने टस्टिंग करके ध्या दिया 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 अब इसको आउन कर देता हूं यह तब तक अन होगा जब तक यह वोल्ट आ बंद नहीं होगी दिखिए यह ओन होगा तो इसे बंद करें फिर अन होगा ठीक है और दोस्तों अगर छोटी सी जानकारी आपको अचे लिगे तो प्लीज वीडियो लाइक करें शेर करें और कमेंट करें कि इस वीडियो में आपके जाए तेन फिर्वी अपके अचेर निक्षा इस वीडियो थाया थेसे जानला थेक्यों है थेखिए नस्या करेंट कर्केंगए वरी दिखिये वह बहुत है थाहा थेक्यों थेक्यों है